कि टोटल है तेरा रेंट बगेर विकेट की नुकसान पर प्रतियों वर सोला पंच्यासट यानि कि तक्रीवन सत्रा की आउसत पानी है और जब आप स्टोक कमार की टाइमिंग और जैसे ही बैट के बीचों बीच आने के बाद एक बहतरी स्टोक देखने को मिला लंग आप के एक पनल युपका से है यह देख बिल्कुल हुआ दो का यह फे घुष्ट ओक है विपल मंगेशका यह फेवरे जोंके सीधे बनले से केला था प्राशान के बनले से स्वारी और प्राशान के ये फेवरेश्ट होके सीधे केला स्क्रीन के उपर से चक्का और चक्के के साहिता से टीम की टोडल और निस पर पहुंची है तो इस सुबर के आखरी गेन इसके बाद होगा टास गेन बाद तयार फीर एक बार इंसाइट आउट की है स्टोक फ्रशान उर्पनानो के बल्ले से लगातार ये दूसरा शांदा चका और गेन बाजी को टेस मेंस कते हुए 25 रन जोड़े पहले उबर में तो अगला टास होग विजुबाव जिनकी शुबातों से टासों का अगले मुकाबले का जो सिकेंड और उनका सिकेंड मुकाबला है और कमाल की पारी कमाल की बल्ले बाजी की है प्रशांद पाडिल जो कभी शांत नहीं बेटे है वह है प्रशांद और आज कमाल की पारी के लिए प्रशांद न एक तरफ मंगेश का भी शुर्बात बेतरीन रही तो टॉस वहाँ पर जीता है तुर्बे टिम के कप्तान ने निर्ने आपको तुरंद बताना है तॉस जिपकर पहले उन्होंने निर्ने देना बिल्कुल है स्बाइब लेती है, 양ा पर जीतने के लिए 15 लिए 25 लिए 25 लिए applying वे जलने यार टिम के दुदानाल फॉर्जी वाईड गें यह प्रेशर यह दबाव है विल्कुल दूड़ फॉर जी की उपर क्योंकि पहले उवर में गेंड़ ने कापी पिटाई की है यानि कि अब दो द अबाब है आने वाले गिन्बास की उपर याने की डोनाल पूरजी की उपर अब 24 सन के अबशक्त होगी बारा गेंडे 24 सन के अबशक्ता होगी यह गे इन बहतरीन थी बिलकुल कापी बहतरीन फेकी वाइड यॉकर बल्ले बास के पास मौका भी नहीं ताप बल्ले को निकालन में तो बिलकुल यदि दांसर टीम जीती है तो अगला मुकाबला जिसमें होगा उसको डायरेक्ट ड्रॉक के मादिम से फाइनल में पहुचा जाएगा यानि की दांसर टीम तो बाई में नहीं आएगी यह मुकाबला आप दोनों टीम खुट यहापर तुर्ब्य और एकट पर हमें वो सीदा मेगा फाल में जाएगा और इस बार शांदार सोग गेंज आतिवी लंगान की तरफ वा खिलाडी मौजूद एक रन जरूर बना अब दुआए जरूर सुरू हो चुकी है एकट पर टीम के खिलाडी तुर्ब्य टीम के खिलाडी यही दुआ कर रहे हैं कि कि उन में से जब जितने वाले टीम है सीदा फाइनल में जाएगी और इसलिए कहते हैं कि दवा से अच्छा कभी कभी दुआ काम करती है जब दुआ आपकी दुआ काम नहीं करती तब आपकी दुआ काम करती है और देखना है दांसर टीम मुगाबला जीतेगी या पिर उच चुडान भरते वे एक खिरवली टीम मुकाबले को जीत पाएगी जब तक नानो मेदान पर है जब तक प्रशान मेदान पर है तब तक नहीं कह सकते हैं यह देखिए कमाल की श्रोग आग उगलने वाली बल्ले बाजी नानो के बल्ले से और यह देखिए फ्लाइटेट श्र प्रशान पाडिल उर्प नानो के बल्ले से अच्छी से जीजे जुरी मंदारी मंदारी थैंक यू नानो का भी फार्म में लगाता चार गेंदे चार चकी यह देखिए देखिए वो मुस्कुरा डब उनके खिलाडियों के चेहरे पर आचुकी है क्योंकि जीतने के लिए 11 रन की जरुरत है इस मुकाबले में पिर अग्मार उड़ा इस गेंट को स्टांड डिलेवर स्टांड डिस्पाइज लांग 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 बिग्वे आउट टॉप दबाग सिक्षान ना पांज गेंदे पाच चक्के गुल्षन की चेहरे पर मुस्कुराट क्योंकि डर गेते और इस बार शेगेंट शेचक्के मुकाबला भी जीता और रेकार्ड भी बना प्रशान दूर्पन नानो ने इस मैदान पर रेकार्ड बनाया छेगेंट शेचक्के दाकर इस मुकाबले को जीता है बल्ला उपर करी है बिल्कुल नानो नानो बल्ला उपर करी है क्योंकि इस तरह से शेगें से चके यह रेकार्ड है दोस्तों आज इस मैदान की उपर दासर टीम के खिलाब सेगें में से चके रागें सेगें से सके आज का यह रेकार्ड फिर एक बार बन शुका है मेदान पर प्रसान और पर नानो के बढ़ें